trend change होता रहता है और आपका जो stock है बड़े level पर sales और turnover कर पाएंगे growth possibilities बिल्कुल नहीं है जितना price का volume बड़ा होगा उतना ज्यादा आप This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, module location, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom, Pan India. Hi friends, क्या आप भी एक नई business का शुबारम करना चाते हैं और आपके बन में वही प्रश्ण है जो हर इस व्यक्ति के बन में होता है जब वो business शुरू करता है अगर आप इन साथ बातों को ध्यान रखते हैं तो आप आसानी से बहतर business का selection कर सकते हैं पहली बात price ticket जिस product या service में आप deal करने जा रहे उसका price ticket क्या है और price ticket का मतलब है कि उसमें product या service का price average value क्या है जैसे बहुत से business हैं जिसमें 10-20 रुपे से लेकर 100-200 रुपे तक का price ticket होता है जैसे आप देखेंगे store 99 तो वहाँ पर highest product 99 रुपी का है store 999 वहाँ पर 1000 रुपे से उपर का कोई product नहीं है luxury products आप देखेंगे जैसे मानलोग car का showroom है तो आप देखेंगे 5-6 लाग रुपे से पर शुरू होती है car और 40-50 लाग तक ही भी car है है ना यह आप furniture का शुरूम देख रहे हैं जहां पर furniture 10-50 रुपे से शुरू होता है और 1-10 लाग रुपे का furniture है या ऐसे भी stores है जहां पर furniture शुरू ही चार-5 लाग से होता है और 10-20-50 लाग तक पहुंचता है तो यह डिपेंड करता है price ticket क्या है आपका product किस value का है तो price ticket जितना बड़ा होगा जितना price का volume बड़ा होगा उतना ज्यादा आप बड़े level पर sales और turnover कर पाएंगे यह बात तो छोटे price ticket के product में भी होती है पर होगा sales का volume बड़ा चाहिए होता है जैसे माली जीए आप FMCG के product में deal करते हैं और FMCG में क्या है price ticket बहुत चोटा है profit margin आपके product में profit margin केतना है बहुत सारे business ऐसे हैं जहाँ profit margin बहुत छोटा है लेकिन वहां पर जो game है वो volume की है बहुत सारे business ऐसे हैं जहाँ price ticket भी बढ़ा है और profit volume भी बढ़ा है कई businesses में जर्नली 10% से 20% का margin होता है 30-50% का margin होता है ऐसे business भी हैं जहां पर 40-50-70% का margin भी होता है, बहुत सारे business हैं, वो आपको देखना है कि किस तरह का business आप select करते हैं, किसी भी business को select करते समय ये बाते जरूर ध्यान देनी चाहिए, investment कितना लग रहा है, ये भी एक initial बहुत important point है, आपको ये देखना है कि आपका budget कितना, कितना पैसा business में invest क का business है, आपको level of investment देखना होगा, investment के साथ साथ उस business की operating cost कितना है, और operating cost का मतल होता है, मन्तली खर्चा कितना है, बहुत सारे business में operating cost बहुत बढ़ी होती है, जिसकी वजए से आपको ज़्यादा sales volume करनी होती, ज़्यादा pressure आपके उपर होता है, और कई जगा पर operating cost बहुत nominal होती है, जिससे अगर आपकी own building है, तो rent आपका zero हो गया, आप खुद भी working है, तो बहुत सारे employees की salary zero हो गई, आपको देखना है कि monthly operating cost कितनी है, उसके लावा level of competition कितना है, जिस business को आप करने जा रहे हैं, मान लेते हैं, उसमें profit volume भी अच्छा है, उसमें investment भी कम है, लेकिन competition बहुत जादा है, अगर आप ही के area में उस तरह के businesses बहुत जादा खुले हुए हैं, तो ऐसी अवस्था में उस area के जो density of population है, वो कहीं ना कहीं divide हो जाएगी ना, बाकी business के बाकी outlets पर, तो इसलिए आपको देखना है competition कितना है, important बात एक और है, कि future growth possibilities क्या है, बहुत सारे businesses में future growth possibilities बिलकुल नहीं है, जैसे अगर आप यह सोचें कि भारत जैसे देश में plastic से बनने वाले कुछ products develop किये जाए, तो आपको पता है, government eco friendly होने की वज़े से, environmental friendly होने की वज़े से, कितना ज़दा बैन लगा रही है plastic product पर, है ना, आपको देखना है कि वो product ऐसा तो नहीं अब आती जा रही है, तो RO का भविश्य खत्रे में है, है ना, तो अब जैसे माली जो wood से बने फर नहीं चाह रहे है, दीरे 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 wood और कम होती जाएगी हमारे देश में, पेड़ ज्यादा कट रहे हैं, जिसके वज़े से wood के जो businesses हैं, वो खत्रे में आने वाले है, त wood के substitute product क्या होंगे, उस तरह के businesses को सर्च करना होगा, तो future growth possibility किस business में है, यह आपको देखना होगा, और देखना होगा कि उस business में dead investment कित्मी है, यह बहुत important point है friend, dead investment, क्या होता है, बहुत सारे business में आपको stock करना होता है, जैसे माली जे आपने medical store खोला, और medical store खोलने में आप आपके 10 से 12 लाग उर्पे लगा दिये आपने, और वहाँ पर बहुत सारी medicine ऐसी है, जो तीन महीने के अंदर expire हो जाएगी, तो ऐसे case में बहुत सारी medicines तो company वापस ले लेती है, लेकिन बहुत सारी medicine ऐसी है, जो आपके पास dead stock के रूप में आपके पास रह जाती है, या मान ready made government में भी ऐसे ही होता है, नए-ने कपड़े नए-ने designs आते हैं, और कुछ महीने बाद, कुछ साल बाद वो पुराने design outdated हो जाती है, जिसके वैसे वो सारा dead stock हो जाता है, तो dead stock या तो scrap में या बिलकुल lower cost पर बेचायता है, या loss में बेचायता है, तो ये भी आपको देखन करनी है, किसी भी बिजनस का selection करने में, तो friends ये था कि आपको अपना खुद का बिजनस शुरू करना चाहिए, या franchisee open करनी चाहिए, इन 7 point को ज़रू कंसिडर करें, और ये ने लें कि आपने investment का best output कैसे निकाल सकते हैं, खुद का showroom खोल कर, या खुद का अपना business खोल कर, ध्यान रखिए, दुनिया में समझदार लोग, नए बिजनस को करने के लिए, बड़ी सफल कंपनी के साथ जुड़कर, आपने network को टेजी से spread over करते हैं, ना कि नए आनुभव करके, नए लॉस करके, नए तरीके से काम समझके, और लंबा समय लगा कर, बिजनस को establish करते हैं यह आपके उपर network करता है, आप कैसे काम करना चाते हैं, और कितनी सफलता आसिल करना चाते हैं, यदि आपके मन में business related कोई भी प्रशन हो, तो आप comment box में ज़रूर लिखें, business related कोई भी informative वीडियो मिस ना हो, उसके लिए चैनल को subscribe कर लें, और bell icon को ज़रूर दबाना, ताकि वीडियो का notification सबसे पहले आपके पास है, स्वस्त रहें, मस्त रहें, मैं डॉक्टर अमित्माईश्वरी, आपके सुन्दर बविश्य की कामना करता हूं, जै हिंद, जै भारत